बची हुई रोटी से आज बहुत ही टेस्टी डिलीशियस स्नैक्स तैयार करूँगी, जिसे बच्चे हमेशा खाना पसंद करेंगे। इसको बनाने के लिए थोड़ा सा कॉर्न दाने, ककम्बर को ग्रेट करके, खीरे को और थोड़ा सा पनीर है, इसको ग्रेट करना है। टमाटर, प्याज पतले पतले कट करके, मिर्ची और बीट रूट सबको मैंने ग्रेट कर लिया है। प्याज को पतले पतले कर लिए हैं और यहाँ पर रोटी है, मैं तीन रोटी से बनाने जा रही हूँ। इसको बनाने के लिए एक पैन में थोड़े से घी डालिए या तेल भी डाल सकते हैं आप। इसमें थोड़ा सा जीरा, जीरा के तड़कने के बाद प्याज डाल दीजिए। हल्का सा सुनहला भूनिए। हल्का सा सुनहला भून जाने के बाद इसमें सारे सब्जी आप डाल दीजिए। खीरा, बीट रूट सबको मैंने पहले ही ग्रेट करके रख ली थी। ऐसे ही बहुत ही अच्छे स्नैक्स बनेंगे। कॉर्न, टमाटर सभी हेल्दी हेल्दी हैं, बहुत हेल्दी बनेंगे और साथ में बहुत ही स्वादिष्ट भी बनेंगे और बनाने में भी बहुत आसान है, यूं ही बन जाते हैं, झटपट बन जाते हैं। नमक, हल्का ही नमक डालें, ज़्यादा नहीं। हल्दी पाउडर, सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ज़्यादा इसको भूनना भी नहीं है, हल्का सा भूनना है बस। लिड लगा दीजिए, थोड़े अच्छे से कुक हो जाएंगे। सभी सब्जी ऑलरेडी बहुत ही सॉफ्ट है, नरम है, फिर भी और टेस्टी हो जाएंगे और सॉफ्ट हो जाएंगे, खाने में अच्छे लगेंगे। बच्चे खुशी खुशी खेलते खेलते खा लेंगे, बड़े भी खा लेंगे। जैसे होता है ना, सुबह में रोटी बनाते हैं, शाम तक बच जाती है, तब उस रोटी को क्या करें, तो कुछ इस तरह से हेल्दी बना करके, टोमेटो सॉस है, इस तरह से हेल्दी बना करके खा लेते हैं। बच्चे भी खा लेते हैं, हम लोग भी खा लेते हैं। भुन चुके हैं, इसको आप किसी प्लेट में निकाल लीजिए और इसको थोड़ा सा ठंडा हो जाए, जिससे कि हम इसको छू सकें, रोटी में डाल सकें बस। अब इसमें उसी पैन में थोड़ा सा घी डालिए, बस थोड़ा सा घी, ज़्यादा नहीं डालना है। वैसे बच्चे थोड़ा ज़्यादा घी भी खा लेंगे तो कुछ नहीं होगा और हेल्दी ही रहेंगे। ये सुबह का रोटी है, इसको घी में आप तल लीजिए, अच्छे से गरम कर लीजिए, गरम हो जाएंगे। अलटते पलटते आप इसको गरम कर लीजिए। आप आप इसे तवा पर भी बना सकते हैं, आराम से बन जाएंगे। और इस पर सारे सब्जी इस तरह से डाल दीजिए। आप रोटी को किसी ट्रे में निकाल कर भी बना सकते हैं। जैसे यहाँ पर ये कर रही हूँ तो आप तवा पर भी कर सकते हैं या रोटी को सिंपली गरम करके उसको किसी ट्रे में, किसी दूसरे थाली में, प्लेट में आप निकाल लीजिए और ये प्रोसेस कर लीजिए। ये आप मसाला जो इसमें सब्ज़ी जो भुने हैं इसको भर लीजिए। ये दूसरी रोटी है, देख सकते हैं एकदम इसमें लाल लाल बीट रूट का जूस लग गए हैं। गरम करके निकाल लीजिए। मैं यहाँ पर तीन रोटी की बना रही हूँ। बहुत ही Tasty बनेंगे, हेल्दी बनेंगे। आप भी बनाइए। अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अब इसमें देखिए मैं इसको नीचे कर ली हूँ, एक प्लेट में कर ली हूँ। सारे सब्जी को ऐसे दो पार्ट्स में रखने हैं जैसे कि आसानी से फोल्ड हो जाएंगे रोटी। इस तरह से करें। अच्छे से सब्जी डालिए जिससे कि अच्छे से बच्चे सब्जी हमारे खा लें। आराम से इसको दोनों साइड से फोल्ड करते हुए इसमें एक स्टिक लगा दीजिए जिससे बच्चे अगर दौड़ते हुए भी खाएं तो ये खुले नहीं, हमारे सब्जी गिरे नहीं नीचे। इस तरह से मैंने तैयार कर ली हूँ, देख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा Tasty है और बच्चे कैसे भी खाएं, दौड़ते हुए खाएं, खेलते हुए खाएं, आराम से खाएं, कुछ भी निकलने वाला नहीं है। ऊपर से ये पनीर है जिसे मैंने कद्दूकस कर ली हूँ। आप इसके जगह पर चीज़ भी डाल सकते हैं। बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही देखने में सुंदर लग रहे हैं। ऐसे बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। मिलते हैं अगले रेसिपीज के साथ। Thank you.